क유 बॉण्टी कैसे हुआ अब सभी गाईश सभसे आप लोगों थैंक यू आप लोगों ने सुवस हुआ इतने सारे कमेंट किये वहने लोगों के कई स्यारा लोग ने बिसिकली आइटी इसे कर रखा है और कुस लोग ऐसे भी हैं जिनको कोर्स नहीं कि आप उन्होंने एज़े हैं फ्रेसर के तौर पर काम सीखा हुआ है तो पूछ रहते हैं कितनी सेलरी मिल जाती है और सबसे बढ़िया जगा कौन सी एंडिया कि कौन से स् अदिया कि मुंबई और डेली सबसे अधिया आप सेलरी मिलती है और जॉब के लिए कुछ रिक्वार्मेंट्स है वह पहले सेलर कर देखो अगर आपने कॉर्स कंप्लेट कर लिया है तो आप कही ने कहीं एक्स्प्रियेंस लेलो गया तो जॉब असानीजा मिल जाता है और अधिकतरă इंडरवई में जो अधिकतर लोग इसलिए क्लियर ने कर बाते हैं क्योंको एक्स्प्रियंस नहीं होता है और विठ्रेयर के तorf पर ज्वश होते हैं तो आप कम जलरी मिलती है इसलिए च्वह महीने एक इंडिया में इसकी जो एवरेज सेल्डी है वो 20 थारेंट से रूपए से लेकर के 60 थारेंट रूपए तक मन्त ली है क्योंकि जो हाई लेबर जो 5-10 येर से ऐसे कंपनी के लिए काम कर रहे हैं काई सारी प्रोडक्शन कंपनी सेंज में आपको जाब मिलते हैं उनके लिए चो काम कर रहा है उनको 60 थारेंट 55 थारेंट एवरेज मिल जाता है ठीक है एक फ्रेजर के तौर पर शेल्डी की बात करें तो इसकी मिनिमम्म शेल्डी होती है वो 15 थारेंट रूपए से लेकर के म है थारेंट ठेक होती है ठीक है तो फिली देट प्रेंट के रहा है ठीक है तो फिली देख समूंत to what to do comment ko do I have a nice day Bis desde